I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
हेलो गाइस, नमस्कार, welcome to new video. So guys, आज के वीडियो में बात करने वाला हूं जो हमारी टाटा की अल्ट्रोज एक्स टी या एक्स जेड पेट्रोल में 2023 मॉडल जो कार आती है उसके टायर के बारे में। तो चलिए वीडियो करते स्टार्ट, और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस। तो गाइस, इस चैनल पर जो भी जानकारी मिलेगी आपको सही मिलेगी, गलत नहीं, क्योंकि मैं टायर ट्रेड में ही काम करता हूं तो मुझे पता है कि कौन सी गाड़ी के लिए कौन सा टायर बेस्ट है। तो गाइस, आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी आप बता सकते हो कि कौन सी गाड़ी के लिए कौन सा टायर बेस्ट है, तो मैं आपको इस टायर की वीडियो बनाकर डाल दूंगा और कमेंट बॉक्स में ही बता दूंगा कि कौन सी गाड़ी के लिए कौन सा टायर बेस्ट है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इस टायर के बारे में क्या क्या आपको फीचर्स मिलते हैं इसमें देखने के लिए और क्या क्या आपको बेनिफिट मिलेंगे इस टायर से। तो सभी जानकारी मैं आपको इस टायर के बारे में इस वीडियो में बताऊँगा, और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस। तो ये देख सकते हो गाइस, ये MRF इको ट्रेड करके बनाया है ये कंपनी ने। MRF का टायर होता है और ये इको ट्रेड करके बनाया है। अगर इसकी साइज़ की बात करें तो मैं दिखा देता हूँ इसका जो साइज़ होता है गाइस। तो ये देख सकते हो गाइस, एक सौ पिचासी साठ आर सोलह इसका साइज़ होता है, जो कि हमारी टाटा की अल्ट्रोज एक्स टी या एक्स जेड जो कार आती है उसका टायर का साइज़ होता है। और ये 86 एच रीडिंग का टायर होता है गाइस। एच जो होती है हमारी हाई स्पीड रीडिंग होती है, यानी कि 210 की स्पीड होती है। और 86 जो होती है हमारी लोडिंग कैपेसिटी होती है, यानी कि इसकी जो लोडिंग कैपेसिटी है 530 के जी एस होती है। और ये स्टील वेल्डेड रेडियल टायर होता है, इसके जो अंदर होते हैं लोहे के तार होते हैं स्टील वेल्डेड। और ये Tubeless Tyre होता है। और ये देख सकते हो गाइस, ये मैन्युफैक्चरिंग डेट होती है। और ये चार अंकों में होता है, यानी कि बावन जो होता है हमारा वीक होता है, यानी कि सप्ताह। और ये लास्ट के जो दो अंक हैं बाईस, यानी कि 2022 का टायर बना हुआ है, ये सन होती है हमारी। मैक्सिमम लोड है 530 के जी एस और मैक्सिमम प्रेशर है 350 के पी ए। ट्रेड है इसकी वन प्लाई पॉलिस्टर, साइड वॉल भी इसकी वन प्लाई पॉलिस्टर और टू प्लाई स्टील और वन प्लाई लाइलॉन। तो गाइस, इसकी जो साइड वॉल होती है स्ट्रॉन्ग होती है एंड कंफर्ट भी होती है। और ये सॉफ्ट कंपाउंड वाला ये टायर होता है गाइस, तो बहुत ही बेस्ट टायर है, आप इस टायर को डलवा सकते हो। एंड गाइस, अगर इसके पैटर्न की बात करें तो मैं दिखा देता हूँ इसका जो पैटर्न है। तो ये देख सकते हो काफ़ी अच्छा खूबसूरत पैटर्न है एंड रबड़ क्वालिटी भी इसकी बेस्ट है। और ये हाई परफॉर्मेंस वाला ये टायर होता है गाइस, तो आप इस टायर को डलवा सकते हो। और ये देख सकते हो गाइस, इस टायर में तीन निशान लगे हुए हैं। ये कंपनी इसलिए लगा कर देती है, जब हमारा टायर इस निशान तक घिस जाता है तो हमें टायर चेंज कर देना चाहिए। और ये निशान सभी टायरों में होता है, यानी कि बाइक के टायर हों या कार के टायर हों या फिर ट्रक के टायर हों, तो ये सभी टायरों में ये निशान लगे हुए होते हैं।
तो जब भी हमारा टायर इस निशान तक घिस जाता है तो हमें टायर चेंज कर देना चाहिए। एंड गाइस अगर इसकी वारंटी की बात करें तो इसकी वारंटी सिक्स ईयर वारंटी होती है मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट की, जैसे कि साइड से क्रैक हो जाता है या बबल कर जाता है तो उसकी वारंटी में आता है ये टायर। या फिर आपकी गाड़ी तेज़ स्पीड से चलती है, अचानक में गड्ढे में या ब्रेकर पर चढ़ जाती है और जो अंदर से रिम से जो टच होकर कर जाता है तो उसकी भी वारंटी में आता है ये टायर। तो गाइस आप इस टायर को डलवा सकते हो अगर आपके पास जो टाटा की अल्ट्रोज एक्स टी या एक्स जेड पेट्रोल में 2023 मॉडल जो कार आती है उसके लिए बहुत ही बेस्ट टायर है। और ये देख सकते हो गाइस ये MRF इको ट्रेड करके बनाया है कंपनी ने। और ये देख सकते हो guys India's eco friendly car tyres, तो बहुत ही बेस्ट टायर है। इसका साइज है एक सौ पिचासी साठ आर सोलह। और ये देख सकते हो गाइस लो रोलिंग रेजिस्टेंस, यानी कि इसकी जो रेजिस्टेंस है वो भी अच्छा है। और बैड ग्रिप एंड हैंडलिंग, यानी कि बरसात के मौसम में या कीचड़ में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इस टायर से। एंड लो नॉइस, यानी कि इसमें से साउंड वगैरह भी नहीं आती है इस टायर से, और ये साउंडलेस टायर होता है। और स्टेबिलिटी हैंडलिंग, यानी कि कटिंग में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इस टायर से, तो बहुत ही बेस्ट टायर है, आप इस टायर को डलवा सकते हो गाइस। तो गाइस इस टायर की जो स्टेबिलिटी है वो भी अच्छी है इस टायर की। सुपीरियर ब्रेकिंग, यानी कि ब्रेकिंग में भी अच्छा है ये टायर। और सुपीरियर ड्राइविंग, यानी कि ड्राइविंग में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। कट रेजिस्टेंट, यानी कटिंग में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी इस टायर से। तो बहुत ही बेस्ट टायर है, तो आप इस टायर को डलवा सकते हो गाइस। अगर इसके किलोमीटर सर्विस की बात करें तो ये 80 से पिचासी हज़ार किलोमीटर आपको सर्विस देगा। शर्त यह है कि हर पाँच हज़ार किलोमीटर चलने के बाद जो हमारा व्हील बैलेंसिंग एंड अलाइनमेंट जो होता है वो बहुत ज़रूरी होता है हमारी टायर की लाइफ बढ़ाने के लिए। अगर आपका wheel balancing and alignment proper रहता है तो ये 80 से पिचासी हज़ार किलोमीटर गारंटी से सर्विस देगा। तो बहुत ही बेहतरीन टायर है, आप इस टायर को डलवा सकते हो। तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो प्लीज़ चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को भी लाइक कर देना गाइस। और कमेंट बॉक्स में भी आप बता सकते हो कि कौन सी गाड़ी के लिए कौन सा टायर बेस्ट है, तो मैं आपको कमेंट बॉक्स में ही बता दूंगा कि कौन सी गाड़ी के लिए कौन सा टायर बेस्ट है। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।